MASH BOX PLAY Tano is making a stage with match boxes She first puts 14 match boxes like this in the first layer तो सबसे पहले Tanoon ने क्या किया एक stage बनाया match box का जो माची स्कारी दबबे रहते ही न उनसे उसने एक stage बनाया और उसने सबसे पहले 14 match box या माची स्कारी दबबे जो थे 14 match box के boxes लिए और उसको इस तरीके से जमा दिया and she makes four such layer and her stage look like this अब उसके बाद उसने उसमें four layer इसी तरीके से बना दी मतलब कि four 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 match sticks के boxes का set और रख दिया 14 के उपर 14 फिर 14 के उपर 14 and again 14 के उपर 14 है ना so she used 14 multiplied with four क्योंकि 14 उपर साइड है और four layer बनाई है तो total कितने match box उसने यूज किया है 56 तो 56 match boxes to make this stage है ना देखके ही पता चल रहा है the volume of one match box is the same as 10 centimeter cubes then the volume of this stage is same as 560 centimeter cubes तो जो volume है match box का वो same है 10 centimeter cubes के है ना तो जो volume होगा this stage का जो volume रहेगा वो कितना रहेगा क्योंकि 10 centimeter cubes है तो फिर 56 का क्या हो जाएगा 56 multiplied with 10 हो जाएगा तो answer जाएगा 560 centimeter cubes okay if all these cubes are arranged in a line how long will that line be अगर इन सभी cubes को हम एक विपुल जिसे ट्रेन होती है ना एक की पीछे एक डब्बे होते हैं अगर वैसा जमा दें तो यह कितना लंबा हो जाएगा अब 560 centimeter cube हुआ तो अगर हम इसको continue जमा देंगे तो एक centimeter का है यह ना तो कितना लंबा हो जाएगा य which has more volume your math magic book और tanoo's platform अब आपको बताना है कि जो tanoo ने platform बनाया था इसमें ज्यादा volume है यह जो आपकी math magic book है उसमें ज्यादा volume है तो देखिए volume मतलब क्या है जो उचाई है है ना तो कितना उचा है tanoo का तो जो platform है बहुत उचा है और हमारी जो math magic book है यह तो one centimeter की ही उचाई वाली है है ना it means कि tanoo का जो platform है इसमें ज्यादा volume है तो हम यहां लिख सकते हैं tanoo's platform has more volume than our math magic book okay with your friends collect many empty match boxes of the same size measure the sides and right here अब आप अपनी friends के साथ यह game कर सकते हैं कि बहुत सारे खाली match boxes आप लोग इकठा कीजिए जो की same size के हो और उनका measure side जो है वो लिखी है यहाँ पर यह देखिए match box का बना भी हुआ यहाँ पर फोटो बना हुआ है तो आपको यहाँ पर लिखना है कि कितना centimeter wide है scale के through आप इसको measure करेंगे कि सभी बच्चों का अलग-अलग भी हो सकता है किसी का छोटा वाला match box होगा किसी का बड़ा वाला match box जो माज इसके डब्बे रहते हैं तो कितना लंबा है यह वो लिखना है उसके बाद कितना long है कितना wide है यह इन दोनों का आपको लिखना है उस है ना उसके तुरू आप इसको measure करेंगे और यहां पर उसका जो भी है measurement लिखेंगे ओके यूज 56 match boxes to make platform of different heights fill this table अब यहां पर भी हमको जिसे हम तनू ने बनाया था वैसे ही different different type के 56 match boxes का ही यूज करके different height के वह बनाने है match boxes की shapes बनानी है ओके तो कितना high हुआ यह यह भी बताना है तो platform one how high it is अब अगर आपने एक बनाया और 56 match boxes ज्यादा आप यूज नहीं करेंगे है ना इतने ही यूज करेंगे आपको तो कितना high है how long it is how wide it is the volume of each platform is equal to dash match boxes make deep drawing of the platform you have made तो आपको 56 match boxes को use करना है इसके लिए different different height के लिए कि कितना ज्यादा आप हूचा बना पा रहे हैं सभी का कुछ का कम होगा कुछ का ज्यादा होगा तो उसकी height कितनी है वो long कितना है और उसकी wide कितनी है जब भी आप यह shapes बनाएंगे उसका height का measurement करेंगे उसकी long और उसकी wide का भी आप measurement करेंगे और यहां लिखेंगे प्लेट्वर्म बनाएंगे उसको बिगाडने के बाद फिर दूसरा बनाएंगे फिर उसको बिगाडने के बाद तीसरा बनाएंगे इस तरी के साथ बना कि उसका मीजर्मेंट करके यहां लिख लेंगे तो जो volume है वो कितना है हर एक जो सभी matchboxes का था उसका volume कितना है सभी के बराबर होगा न जितना 56 है तो 56 ही होगा यहां लिख लेंगे 56 matchboxes the volume of each platform is equal to 56 matchboxes make deep drawing of the platform you have made अब उनकी आपको जितने भी आपने ये तीनों platform बनाये न उनकी आपको एक deep drawing भी बरानी है बिल्कुरी साइक से boxes की एक drawing बना लेनी है okay so this is your homework for today so do it students